दोस्तों नमस्कार, functional foods और nutraceuticals ऐसे buzzwords बन चुके हैं, जो कि आज कल हर कोई व्यक्ति यूज़ करना चाहता है, अपने पढ़ाई में, अपना education में, examinations में, अपने researches में, अपने writing में, जो भी कुछ वो लिख रहा है, scientific document, तो functional foods और buzzwords को वो यूज़ करना चाहता है, even news में, magazines मे जो articles आ रहे हैं, उसमें भी functional foods और nutraceuticals को एक साथ यूज़ किया जाता है, लेकिन अक्सर cases में functional foods को और nutraceuticals को interchangeably यूज़ किया जाता है, exactly इन दोनों के बीच में क्या distinction है, इसको हम लोग नहीं जान पाते हैं, बहुत सारे ऐसे commodities हैं, जिसमें की लोग बहुत बार उनको functional कह द functional नहीं है, और नजाने और beat route और भी बहुत सारे दूसरे example जिसको functional food की तरह कहा जाता है, तो ये functional foods होते क्या है, nutraceuticals होते क्या है, एक दूसरे से कैसे differ करते हैं, इनके बारे में कुछ regulations भी exist करता है कि नहीं करता है, तो आज के वीडियो में हम इनी सब चीज़ों के बारे मे चर्चा करेंगे। और बहुत सारे examples के साथ इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो बात करते हैं functional foods की और उसकी definition की, की functional foods की definition बोलती क्या है, foods that contain active components that promote health benefits beyond traditional nutrition, इसको functional food कहा जाता है, कि ऐसे foods जो nutrition के अलावा भी हमारी body को benefit देते हैं, उसको functional food कहा जाता है, they are also sometimes known as health food और therapeutic foods, बहुत सारे लोग ऐस हैं, जो इसको health food और therapeutic foods से confuse करते हैं, यानि कि common nutrients में अगर हम कोई bioactive substances add कर देते हैं, जो की health promoting होते हैं, तो वो functional food बन जाता है, ऐसा हमको इस definition से समझ आता है, लेकिन इसके बावजूर भी कुछ ना कुछ confusion exist कर रहा है, और ये definition अभी भी कुछ और discussion मांगती है, बहुत सारे foods ऐसे हैं, जिसको की health के लिए अच्छा माना जाता है, और बहुत बार हम उनको functional food कह देते हैं, आम functional food है के नहीं है, आम functional food है के नहीं है, कमाटर में lycopines होते हैं, आम में keratinides होते हैं, carrot में भी keratinides होते हैं, बीट रूट एक बहुत ही अच्छा है, तो बहुत ही अच्छा होता है, इसके लावा ओट्स तो एक complete food है, ओट्स तो 100% functional food है ही, नजाने ऐसे कितने questions हैं, जो हमको ये बताते हैं, कि functional foods के बारे में लोगों का कितना interest है, और किन-किन foods को लोग functional foods समझते हैं, तो ये सारे के स सारे foods में बहुत बार ऐसा देखने में आता है, कि लोग इनको functional foods कहते हैं, कि हाँ, हाँ, साथ, ये तो functional foods है, इससे हमारी health को पाइदा होता है, लेकिन जिस claim के basis पे हम इनको functional foods कह रहे हैं, तो वो claim यही तो कह रहा है कि हमको health benefits देते हैं, तो अगर हम ऐसा सोचें, तो सारे क सारे fruits, vegetables, vitamins, minerals में रिच होते हैं, वाय-active compounds में रिच होते हैं, तो वो सारे के सारे fruits इसके definition के boundaries में आ जाएंगे, वो सारे के सारे functional foods होंगे, तो कैसा ऐसा है कि नहीं है, ऐसा बिलकुल नहीं है, ये सारे के सारे foods functional foods नहीं कहलाते हैं, जब तक कि कुछ substantial claims यह satisfy नहीं कर देते है और वो claims कैसे बनते हैं, और क्या बनते हैं, इसके बारे में चर्चा करते हैं, तो उससे पहले अगर हम लोग देखते हैं, कि फंक्शनल foods को basically, दो types के sources हो सकते हैं, एक वो जो foods naturally exist करते हैं, और naturally they contain the biological active non-nutrient compounds, जो कि phytokemicals, जो बाइक हम लोग बोलते हैं, तो naturally exist करते हैं ज दूसरी कर्डिगरी वो है, जहांपे food products specifically formulate किये जाते हैं, एक में तो naturally exist करते हैं, दूसरी कर्डिगरी में जहांपे specifically formulate करते हैं, ताकि उसमें higher amounts of bioactive compounds हो, higher amounts of nutraceuticals exist करते हो, और जो कि normal food के comparison में ज्यादा हो, और ऐसे foods को designer food भी कहा जाता है, ऐसे foods को हम लोग designer food भी बुलते हैं तो भाई अगर इस definition को अगर हम लोग देखेंगे, फिर तो सारे के सारे plant foods functional food आ जाएंगे, कि सब में कुछ ना कुछ जो health benefits के claims रहते ही हैं, कुछ ना कुछ bioactive compounds हैं, fruits vegetables में तो खास कर, कुछ-कुछ cereal grains में भी जैसे मैंने oats का example लिया, तो अगर ऐसा है, तो सारे के सारे foods functional foods ह जो first part है, वो कही ना कही confusion create करता है, कि इनको भी functional food कहा जाए, कि नहीं कहा जाए, तोड़ा सा और clear करने की कोशिश करते हैं, कि कैसे होता है, ये functional food नहीं होते हैं, जो first part वाने, क्योंकि इनके जो claims हैं, वो substantiate नहीं होते हैं, कि health benefit होगा भी होगा, कि नहीं होगा, एक छोट functional benefits को establish करने के लिए चाहिए, वो content हम normal diet में consume नहीं करते हैं, यानि कि हमको बहुत ज़्यादा मात्रा में carrot खानी पड़ेगी, तब जाके वो functional benefit हमको मिलेगा, normally हम normal diet में जतनी quantities खाते हैं, उससे हमको benefit मिलता है, health को ठीक है, लेकिन एक जो disease prevention वाली situation जो आती है, वो हमको तभी possible हो पाएगी, जब हम एक substantial quantity में उसको खाएंगे, और वो हम consume करेंगे, हमारी body को वो particular bioactive ingredients मिलेंगे, फिर चाहे वो bio, sorry, wheat root हो, फिर चाहे वो oat हो, फिर चाहे वो carrots हो, tomatoes हो, जो भी हो, तो ये सारे के सारे functional foods तभी होंगे, जब substantial quantities में हमको consume करते हैं, और वो bioactive compound हमको substantial quantities में मिल umbrella terms हैं, जिसमें की सारे के सारे जो buzz words यूज किया जाते हैं, organic foods, whole foods, लोग बोलते हैं कि whole foods होना चाहे जिसमें से कुछ नहीं निकाला हो, especially in case of grains, whole grains हम लोग को use करना चाहिए, कि होंको आता खाना चाहिए, मैदा नहीं खाना चाहिए, things like that, then nutrient dense foods, मैंने एक पिछले वीडियो म में क्या difference होता है, then designer foods इनको specifically design किया जाता है, in order to solve the problem of a particular type of individuals, particular group of individuals, then we have the functional foods, जो कि अभी हम लोग चर्चा कर रहे हैं, कि functional foods क्या हैं, dietary supplements, जो कि as a supplement हम यूज करते हैं, normal diet के साथ, normal course of meals में नहीं घाते हैं, nutraceuticals, जो capsule की form में exist करते हैं, और भी नहीं जाने कितने, ये सारे के सा सारे foods हैं, जो हमारी health को positively support करते हैं, लेकिन सारे के सारे functional foods हैं की नहीं हैं, ये एक सवाल है, और इस पे और ज्यादा थोड़ा सा emphasis देने की जरूरत है, बात करते हैं कि एक technical definition फिर क्या होनी चाहिए, जो कि acceptable definition हो, तो ये frontiers in nutrition में 2022 में एक paper publish हुआ, नॉर्मन जे टेंपल ने को point out किया, और उन सारी कम्यों को complete पूरा करते हुए, cover करते हुए, एक comprehensive definition देने की कोशिश करी, functional foods की, तो ये definition कहती है कि functional foods are novel foods, novel foods means, जो foods normally exist नहीं करते हैं, novel foods means new foods, जिनको बनाया जाता है, normally वो exist नहीं कर रहे हैं, they are the novel foods that have been formulated, जिसको formulate किया गया है, so that they contain the substances or the live microorganisms, तो उसके भीतर वो substances हो, वो bioactive compounds हो, या फिर live microorganisms हो, that have a possible health enhancing or disease preventing value, possible health enhancing or disease preventing value, इतना उसके अंदर value, इतना उसके अंदर potential होना चाहिए, ताकि disease prevent हो जाए, at a concentration that is, देखो बड़ा interesting इनों लिखा है, at a concentration that is both safe, वो safe भी हो, इतनी concentration हो, और sufficiently high भी हो, sufficiently high to achieve the intended benefit, तो इस definition में वो सारा कवर आता है, जैसे मैंने कहा, कि carrot एक functional food होगा की नहीं होगा, oats functional food होगा की नहीं होगा, meat root functional food होगा की नहीं होगा, तो पहली बात ये सारे के सारे foods, novel foods नहीं है, ये तो naturally exist कर रहे हैं, formulated नहीं है, तो इसको हमने formulate तो नहीं किया, तो ये functional foods की category में नहीं आ पाए, दूसरा, they should contain substantial quantities of substance, जो ना तो बहुत ज़्यादा हो, जो कि उसको unsafe बनाते लेकिन उसके बावजूद भी इतने जादा हों कि वो possible health enhancement या disease preventing value उसकी बनी रहे, तो ये बड़ा important टीनों चीजें है, formulated, the term formulated into the definition, that they are novel and formulated means not naturally existing, the possible health enhancing or disease preventing value, and at a concentration, जो की safe भी है और sufficiently high भी है, ये सारे conditions को जब fulfill करता है कोई particular food, तभी हम उसको functional food की category में डालेंगे, the added ingredients may include the dietary fiber, phytochemicals, other substances, और the probiotics, जो added ingredients है, formulation के time में, ये सारे के सारे उसमें हो सकते हैं, तो ये comprehensive definition, temple ने दी, 2022 में, frontiers in nutrition में इसको publish किया गया, अब कुछ देखते हैं, ऐसी ही definition, जो institute of food technologists है, जो कि मैंने आए, तभी चर्चा भी करे थी, कि एक international forum है, food technologist का, और इसकी recommendations internationally accepted रहत है, तो institute of food technologists ने भी एक इसी प्रकार की definition दी थी, और मैंने लिंक दिया है, इसमें आप इसको देख भी सकते हैं, the functional foods are the conventional foods to which specific essential nutrients और the food components are added, यानि वो conventional food, यानि कि वो गाजर, वो टमाटर, वो wheat root, वो ओट, जिसमें specific essential nutrients और the food components are added, उसमें कुछ ना कुछ essential nutrients और bioactive compounds हमने add किय for the targeted physiological function, ताकि वो physiological function जो हम target कर रहे हैं, वो अचीव हो जाए, and they have the potential to provide health benefit beyond basic nutrition, basic nutrition के अलावा भी वो health benefit provide कर सकता है, इस प्रकार से, IFT ने, institute of food technologists ने, इसको कहा, the definition of functional foods, so the nutrient dense foods, such as fruits, vegetables, not small foods, ये सारे के सारे उसमें आते हैं, अगर हमने उसको enhance किया हो, nutrient dense बनाया हो, उन सब ingredients के स साथ, कोई nutrient dense food, हमने formulate किया हो, fortified enriched or enhanced foods, such as calcium, rich orange juice, milk fortified with vitamin D, grains with added fiber, these are all the functional foods, लेकिन natural form में जो exist करता है, वो functional food की काडिगीरिम नहीं आते हैं, जब हम उसको खा देते हैं, कौन-कौन से benefits उसमें आने चाहिए, after consumption, what kind of benefits they should give, that they should prevent the nutrient deficiencies, they should reduce the risk of diseases, they promote the growth and development, and they enhance the health, ये सारे के सारे benefits को देता है, तो कुल मिलाके ये हुआ, कि वही गाजा, ट्रमाटर, ओट्स ये functional food नहीं है, formulated food है, जिसमें enhanced value create करी गई हो, वही functional food की काडिगरी में आएंगे, जो novel foods होंगे, वही functional food की काडिगरी में आएंगे, अगर वह enhanced benefits हमको देते हैं, तो फिर अब nutraceutical क्या होते हैं, so these are the substances that provide health benefits, वो substances जो actually भी health benefits provide करते हैं, वो substances जो functional foods को functional food बनाते हैं, the nutrients in the nutraceuticals are usually obtained from the food extracts or the natural source, अब देखो, ये क्या है, basically ये functional food नहीं है, ये वो extracts हैं, वो herbs हैं, वो fruits, vegetables, natural foods के वो formulations हैं, जिसमें की बहुत concentrated form में वो bioactive compounds exist करते हैं, natural food metrics में नहीं करते हैं, अगर compare करेंगे characteristics में, तो हम लोग देख सकते हैं कि ये safe हैं, foods are very very safe, and drugs are not safe, they are not strictly, no strict specifications for the limits of consumption, कितना खाना है, कितनी बातरा में, कितनी रोटी खाना है, कितना चावल खाना है, कोई specifications नहीं हैं, लेकिन drugs के लिए specification दी जाती है, एक दवाई दो गोली से ज्यादा ना खाये, so that is how it is there, provide slow result, food के slow result आते है दवाई के बहुत fast result आते हैं, बहुत diverse होते हैं, foods ना जाने कितने प्रकार कोते हैं, दवाईयों में भी variation है, लेकिन इतनी ज्यादा diversity नहीं हो सकती ही, जितनी foods में है, the minimum standards for preparation, ऐसा कुछ exist नहीं करता है, और basic जैसे बनाते हैं, वैसे ही बनाते हैं, लेकिन drugs के लिए बहुत high standards है, specifications रहती हैं कि कैसे उसको manufacturing करनी है, and minimum education regulation for sale, और इसके लिए कोई regulation नहीं है, sales के लिए भी food के लिए, लेकिन strict regulation exists for the sale, तो इसका मतलब इन सारे parameters में, अगर हम food और drug को compare करेंगे, तो nutraceutical इसके बीच में आएगा, regulations के हिसाब से भी, stringency के हिसाब से भी, consumption के हिसाब से भी, और norms, दूसरे norms हैं, उसके हिसाब से भी, so food, the nutraceutical will exist somewhere in between the foods and the drugs, तो थोड़ा आगे बढ़ते हैं, और इसी को ही convert करते हैं, एक safety scale में, कि safety scale में फिर यह कहां पर आते हैं, कौन का सकौन सा component कहां आएगा, अगर मैं safety scale draw करता हूं, जो की food से लेके drug तक span जिसका है, food least risk में है, और drug highest risk में है, अगर इस प्रकार का safety scale आता है, तो एक dividing line हम को मिलती है, जहां पे functional foods और nutraceutical के बीच में हम लोग divide करते हैं, functional food दो प्रकार के formulation हैं, जैसा अभी हमने चर्चा करे थी, वो जो basic हैं, और जो वो जो formulated हैं, तो जो basic हैं, उसको हम functional food की definition में cover नहीं करते हैं, अगर वो तो natural form में जो foods exist करते हैं, उसको functional ingredient, functional competencies के लिए बहुत ज्यादा quantities में consume करना पड़ता है, पड़ेगा, जो कि practically possible नहीं होगा, तो safety scale में अगर हम लोग देखते हैं, तो एक dividing line है, functional foods और nutraceutical के बीच में, drug is the most risky, then the nutraceuticals, they are less risk as far as the safety is concerned, and then the functional foods, and then comes the food, basic food. So, this is how we can divide, and this is the dividing line between the functional foods and the nutraceuticals. तो अगर फिर अब, finally हम compare करते हैं, तो basically difference कैसे हम को मिलता है, that the functional foods are similar to the conventional foods. Some functional foods कैसे होंगे, खाने में conventional food के जैसे होंगे, जो matrix होगा, वो conventional food वाला ही होगा, जिसमें हम उसको consume करेंगे, लेकिन, it is also consumed as a part of the normal diet, but it is known to have the proven physiological benefits and the capacity to reduce the risk of coronary diseases beyond the basic nutritional function. तो normal food matrix में, normal food में, जैसे सिर्फ basic nutritional functions रहते हैं, enhanced function नहीं रहते हैं, functional foods में enhanced functions रहते हैं, और ये proven physiological benefits हम को देता है, तो इस प्रकार के food को functional food खाएं कहेंगे, लेकिन matrix क्या होगा, normal food matrix ही होगा. नूटर्शूटिकल में, normal food matrix नहीं होता है, it is also not consumed as a part of normal meals, नूटर्शूटिकल को normal meals की तरह नहीं खाते हैं, हम लोग dietary supplements की तरह इसको use करते हैं, और उसके benefits तो होते हैं, बहुत concentrated form में उसमें bioactive compounds रहते हैं. तो यह दोनों differences आते हैं, इंडियन regulations जो हैं, जो functional foods और nutraceutical को govern करते हैं, आप देख सकते हैं, food safety and standards, health supplements, nutraceutical food for special dietary use, and food for special medical purposes, functional food and novel food. यह एक regulation दिया गया है, 2016 में, so whatever existing regulations are there, so they are mentioned in this regulation of the FSI, आप FSI की website पे जाके इस regulation को देख सकते हैं, so the FSI regulations for functional foods and nutraceutical 2016, similarly organic food के लिए regulation है 2017 में, जो कहीं न कहीं health foods को comply करता है, और उसके compliance के लिए हम लोगों को इसको देखना चाहिए, 45 foods के लिए, अगर 45 food आप बना रहे हैं, तो उसके लिए regulation 2018 का एक regulation exist करता है, और advertisement और claims के लिए, कि वह functional जैसे मैंने शुरू में कहा था कि market is flooded with the functional ingredients, तो उनके advertisement claims के लिए एक regulation है 2018 में आया, वो भी FSI की website पे आप लोग विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं, तो ऐसे करके, this is what is the existing regulation of the functional foods in India, आज के दिन में यही regulation exist करता है, तो बाग करेंगे comparison की, कैसे कर सकते हैं, what is the differentiating characteristics between the food and the functional foods and the nutraceutical, तो left hand side में criteria हमने design किया और फिर differences बताने की कोशिश करी है, तो first criteria says that what does it provide, यह provide क्या करता है food, so food provides the basic nutrients, the carbohydrates, the fats, the minerals, the vitamins, the proteins, तो अगर food है, तो इन food को यह सारी चीज़ें provide करनी चाहिए, कुछ पिछले वीडियो में मैंने food की definitions भी बताई हैं, उसमें आप पढ़ सकते हैं, और कुछ-कुछ bio-active compounds भी उसमें हो सकते हैं, लेकिन functional food जो होंगे, उसमें basic nutritional elements होंगे, जाते protein, fat, carbohydrate, vitamin, mineral, यह तो होंगे, लेकिन bio-active compounds होंगे, उन particular high concentrations में, ताकि वो हमको benefit देंगे physiological, और nutraceutical में basic nutritional ingredients नहीं होंगे, नहीं हैं तो भी चलेगा, लेकिन bio-active compounds होंगे, concentrated form, तो जो food है fundamental, उसमें bio-active है या नहीं है, इससे बहुत ज़्यादा differentiate नहीं करता है, लेकिन functional foods में definitely उन high concentrations में होने चाहिए, लेकिन bio-active जब nutraceuticals में exist करते ह तो बहुत ही high concentration में extremely high concentration में पहला है तो यह nutraceuticals कहला है, अब functional substances क्या है, naturally low quantities में, enhanced quantities में और very high concentrations में, matrix food ही है, food में तो food ही होगा, functional food में में भी में मेट्रिक्स food ही है, जैसे हम खाना कहते है, चावल खाते है, रोटी खाते है, दाल खाते है, ब्रेन, बिसकित खाते है, तो food metrics ही रहता है लेकिन जब बात करते हैं तो नहीं रहता है यह यह तो बन जाएगा पॉडर बन जाएगा सिरफ बन जाएगा कोई लिक्विड बन जाएगा उस टाइप की फॉर्मलेशन यह बन जाता है का साथ इसको करते हैं तो नार्मली उसको नॉरोशेयों करते हैं तो पेंड already तृक्षिज तरह करते हैं नॉर्माल मील में नॉर्माजनुका परें लेकिन जो पूर्शीजिंघ्सмотр से खाते हैं अग come चीज है उसको अब को not as a normal right now, we cannot use that as normal safety issues, absolutely no safety issues with the food, whereas the functional food safety issues होंगे, क्योंकि ज्यादा concentration में यूज कर रहे हैं, तो कम होंगे, लेकिन लेकिन नुटर शूटिकल में ज्यादा stringent safety issues रहते हैं, regulations, इसके लिए food के लिए बहुत ज्यादा regulations exist नहीं करती है, functional foods के लिए regulation stringent हैं, लेकि अभी भी कम है as compared to the nutraceutical, और nutraceutical में बहुत stringent regulations नहीं, तो इस परकार से हम इनको compare कर सकते हैं, इस परकार से differentiate कर सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो concluding मैं difference बताना चाहूंगा, वो यह ही है, कि functional foods are food with enhanced ingredients, nutraceuticals are the capsules, powders, or liquid formulations, which are not in the basic food matrix, nutraceuticals is something which makes the functional food functionals, तो conclude करते हैं कि functional foods में basically क्या आता है, so the nutrients with bio-actives, they are covered in the functional foods, लेकिन bio-actives sufficient quantities में होने चाहिए, लेकिन safe limits में भी होने चाहिए, nutraceuticals में concentrated form में रहते हैं, और tablet, powder, liquid की formulation में यह आता है, और regulation FSR 2016, 2017, 2018 के regulation है, जो इसमें हम लोग use करते हैं, implement करते हैं, 2016 में functional food, nutraceuticals का regulation, 2017, 2018 में organic के regulations, advertisement, claims के regulation, तो यह सब इसको refer करते हैं, तो दोस्तों मैं समझता हूँ कि आपको clear हुआ हूँगा difference functional foods में और nutraceutical में, तो अब आप in terms को use कीचिए, जहां functional food और nutraceutical को use करना है, बड़े ध्यान से समझ के आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई problem नहीं है, कुछ नए topics के साथ और बहुत जल्दी आऊंगा, बहुत interesting topics के साथ, आप बने रहे हैं, और comment box में अपने suggestion लिखते रहे हैं, कुछ नए topics अगर आपको आपकी नजर में हैं, जिसमें वीडियो बनने चाहिए, वो भी मुझे बताईए, मैं कोशिश करूँगा उसमें वीडियो बनाने की, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much, नमस्का.